जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम जानेंगे मार्गशीर्ष माह यानी कि अगहन मास के गुरुवार की व्रत विधि कैसे पूजा करें, इसके बारे में हम इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी जानेंगे। मार्गशीर्ष मास का बड़ा महत्व है। जैसे सावन का महीना भोलेनाथ को समर्पित है, ठीक उसी तरह मार्गशीर्ष जिसे अगहन भी कहते हैं, इस महीने में माँ लक्ष्मी जी के पूजन का विशेष विधान है। माँ लक्ष्मी जी के लिए इस महीने के हर गुरुवार को व्रत रखा जाता है, विशेष पूजा भी की जाती है। मार्गशीर्ष माह का प्रारंभ हो चुका है और इस वर्ष मार्गशीर्ष माह के यानी कि अगहन माह के चार गुरुवार पढ़ेंगे और इन चार गुरुवार में माँ महालक्ष्मी की पूजा की जाएगी। कहते हैं जो भी इस महीने में व्रत रखकर माँ लक्ष्मी जी की पूजा करता है उस पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है और उसके भंडार धन धान्य से भर जाते हैं। कई राज्यों में तो महिलाएं अगहन मास के गुरुवार को विधि विधान से लक्ष्मी विष्णु की व्रत रहकर पूजा कर दीपदान करती हैं। इसमें शंख पूजा का भी विशेष महत्व है। कई जगहों पर विवाहित महिलाएं बुधवार की रात में घरों को साफ कर चावल के लेप से रंगोली बनाकर माँ लक्ष्मी जी के आगमन का इंतजार करती है। यह अगहन मास के गुरुवार का व्रत मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र और दक्षिण भारत में विशेष रूप से, साथ ही छत्तीसगढ़ में भी इसे बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है और माँ लक्ष्मी जी के निमित्त व्रत रखकर पूजन करके बड़े ही धूमधाम से मार्गशीर्ष गुरुवार को पूजा की जाती है। अगहन के गुरुवार को घर घर माँ लक्ष्मी जी का पूजन किया जाएगा। माँ लक्ष्मी की चार पहर पूजा का विधान है। माँ लक्ष्मी जी के स्वागत के लिए आंगन में रंगोली व रोशनी से सजाया जाएगा। गुरुवार पूजा की तैयारी एक दिन पहले यानी बुधवार की शाम से ही शुरू हो जाती है। घर के मुख्य द्वार से लेकर आंगन, पूजा स्थल तक जहाँ तक पूजा की जाती है वहाँ तक रंगोली व चावल के आटे से अल्पना बनाई जाती है। साथ ही माँ लक्ष्मी जी के पद चिन्ह, जिन्हें चरण भी कहते हैं, बनाए जाते हैं। माँ लक्ष्मी जी को संध्या ही आसन में विराजित किया जाता है और आम, आंवला, धान की बालियों से सजाकर कलश की स्थापना की जाती है। इसके बाद दूसरे दिन गुरुवार को ब्रह्म मुहूर्त से लेकर चार पहर तक पूजन किया जाता है। इसके बाद संध्या में दीपदान की परंपरा है। पूजन ब्रह्म मुहूर्त में सवेरे सवेरे ही कर ली जाती है, लेकिन इसकी कथा दोपहर के समय सुनी और सुनाई जाती है।
माँ लक्ष्मी जी के आसन के साथ साथ कलश और भगवान गणेश जी को भी स्थापित करते हैं, उनकी पूजा भी की जाती है। इसके साथ ही माँ लक्ष्मी जी का पूजन किया जाता है। शाम को विसर्जन कर व्रत और खोला जाता है और उसके बाद भोजन किया जाता है, दीपदान किया जाता है। माँ लक्ष्मी जी को विशेष प्रकार के पकवानों का भोग लगाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि अगहन महीने के हर गुरुवार को अलग अलग पकवान चढ़ाने से माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शाम को माँ लक्ष्मी जी की दोबारा पूजा करके दीप जलाएं, घर के बाहर और आंगन में भी दीप रखें। पूजन के बाद घर की बहू, बेटियों और आस पड़ोस की महिलाओं को भोजन कराएं। इसी तरह मार्गशीर्ष के हर गुरुवार को माँ लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजन एवं व्रत किया जाता है। अलग अलग राज्यों में और अपने अपने क्षेत्र अनुसार पूजा में थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है, परंतु सभी का ध्येय माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना है और ब्रह्म मुहूर्त में उठकर इसी प्रकार पूजन किया जाता है। इसके पीछे मान्यता यही है कि माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर घर में अन्न धन के भंडार भर देती है। तो आप सभी जो भी ये व्रत करते हैं, आप सभी को aghan guruwar की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद करती हूँ यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर यदि आप न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जो भी मैं न्यू वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।